विए अचाईवी और एट से रिलेटेक मिने पहले भी बहुत सारे वीडियो बनाए है बट आज का जो हमारा टॉपिक है वो कि एक व्यक्ति से अगर कई लोग मिलते हैं तो क्या अचाईवी होने की संभावना रहती है उन लोगों को जो लोग मिलते हैं एक व्यक्ति से या उस एक व्यक्ति को जो मिलता है कई लोगों से तो इसको हम बहुत अच्छे से बोर्ड पे अभी समझेंगे बट अगर आपके अचाईवी से रिलेटेड कोई दूसरे भी सवाल है इस वीडियो के अलावा भी तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल की प्ले लिस्ट पर जाएं और वहाँ पर जाकर अचाईवी से रिलेटेड वीडियो देखें बिकॉस जो सवाल आप मुझसे पूछेंगे माइट बे पॉसिबल की वो वीडियो अलड़ी वहाँ पर हो तो एक बार आप उसको जुरू देखें तो वेल अब आगे बढ़ते हैं इसको क्लियर करने के लिए कि अगर एक व्यक्ति के साथ कई लोग संपर्क करते हैं तो किस-किस को संभाबना HIV के होने की हो सकती है तो चलीए यहाँ पर यह कंडिशन हमने ली है कि अगर यह एक व्यक्ति है और इससे कई लोग मिलते है या यह माल लिजे कि यह व्यक्ति कई लोगों से मिलता है अलग-लग समय पर तो किसको संभाबना होगी इसको कितनी संभाबना होगी या इनको संभाबना होगी और कैसे positivity हो सकती है तो माल लेजे कि इस व्यक्ति को अभी किसी तरीके की कोई बिमारी नहीं है अब इसका कई लोगों से contact होता है यह suppose कि यह व्यक्ति इससे मिलता है और इसको कोई बिमारी नहीं है तो अगर ये इससे मिलेगा या ये व्यक्ति इससे मिलता है जाकर और इसको कोई बिमारी नहीं है तो इसको बिमारी नहीं होगी ये वाइरस सिर्फ फिजिकल कॉंटेक्ट बनाने से खुच जनरेट नहीं होता है तो इसलिए बहुत clear समझे कि अगर इसको भी HIV नहीं है और इसको भी नहीं है और ये इससे मिला है तो बिमारी नहीं होगी अब माल लेजे फिर ये partner change कर जाता है अब ये इससे मिलता है या फिर ये कोई नया बंदा है इसको ये मिल जाता है और ये इससे मिलता है जाकर तो ऐसे में अगर इसको भी बिमारी नहीं है तो और इसके अंदर ओलेडी नहीं है पहले से तो फिर इसके अंदर बिमारी नहीं जाएगी और ना ही ये बिमारी इसके अंदर आएगी यानि HIV ना तो इससे इसको transfer होगा ना इससे क्योंकि ये सिर्फ physical contact करने से खुद generate नहीं होता है अब माल ले जाए ये फिर इससे मिलता है अब ये इसको जानता नहीं है पार्टनर को ये बिमारी थी अब जब ये इससे पहले इन लोगों से भी मिल चुका है तो यहां से ये बिमारी अपने अंदर लेकर आया और यहां से जब ये व्यक्ति इससे मिलेगा तो अगर इसने इसके साथ कोई physical contact किया तो ये बिमारी इसको ट्रांसफर कर देगा इसके अंदर कि next में ये हुआ कि अब ये इसके अंदर कोई बिमारी नहीं है अब ये व्यक्ति इससे मिलता है तो फिर यहां पर chances हो जाएंगे क्योंकि इसको तो ये बिमारी नहीं है लेकिन इसके अंदर आ चुकी है तो अब इसके अंदर से ये बिमारी इस व्यक्ति में ट्रांसफर हो सकती है ठीक क्योंकि इसके इससे तो ये बिमारी यहां आई और अब इससे ये टर्न होकर इसके अंदर आगी तो ये अगर इससे मिलेगा या ये इससे मिलेगा बात एक ही है या ये इससे मिलने जाए या ये इससे मिलने आए तो कोई भी पार्टनर किसी से मिलेगा तो क्योंकि इसके अंदर बिमारी आ चुकी है तो यहां से ये बिमारी इसके अंदर ट्रांसफर होने के चांसे रहेंगे अब माल लीज़े ये व्यक्ति इससे मिलता है कभी जाके या ये इसके पास आ जाता है तो चाहें ये इसके पास जाए चाहें ये इसके पास आए तो कुल मिलाकर ये बिमारी एक से दूसरे में ट्रांसफर हो ही जानी है इसके अंदर ये बिमारी है तो जब इसके अंदर है तो यह यहां से इसके अंदर बहुंच जाएगी यह व्यक्ति से मिलने आता है या यह व्यक्ति से मिलता है तो भी क्या होगा same way situation क्योंकि इसके अंदर यह positive है यह व्यक्ति positive है तो यहां से यह बिमारी इसके अंदर चली जाएगी बट अगर ये इससे मिल लेता है तो बिमारी नहीं होगी because ना तो इसके अंदर बिमारी है और ना ही इसके अंदर बिमारी है तो ना इसको होगी ना इसको होगी अगर ये इससे मिलता है तो भी क्यों नहीं होगी क्योंकि इसके अंदर बिमारी नहीं, इसके अंदर इसको भी नहीं होगी, इसको भी नहीं होगी, लेकिन अगर ये इससे मिलेगा, उसके बाद में माल लेज़े, तो क्योंकि ये इसको इससे आ चुकी है, तो अगर ये अंजान है, ये भी अंजान है, ये दोरों मिलते हैं, त तो इस तरीके से ये एक से दूसरे में जाती है अगर ये नहीं है किसी के अंदर तो ये बिमारी एक से दूसरे में नहीं फैलेगी अब इससे बचा कैसे जाए अब मान लेजे ये व्यक्ति जिसके अंदर ये बिमारी थी अगर ये इस व्यक्ति से मिला था जिससे सबसे पहली वार इसके अंदर बिमारी आई तो अगर इसने कॉंडम यूज किया होता तो ये बिमारी इसके अंदर नहीं आती क्योंकि जो condom use किया होता तो virus इसके अंदर नहीं आता या फिर male, female जो भी condition आप यहाँ पर रखना चाहें उस तरीके से आप यहाँ पर रख सकते हैं यह male भी हो सकता है यह female हो सकता है, यह female यह male तो इसी तरह से अगर इसने अगर यह positive हो गया होने के बाद अगर इसने condom use किया होता तो इस partner को HIV transfer नहीं होता इसी तरह से अगर यह इससे मिला, अगर इसने condom positive होने के बाद भी अगर condom use किया होता तो यह इस वेक्ति में नहीं आती मिवारी, तो ऐसे ही अगर किसी भी partner से, अगर कोई भी physical contact हो, अगर उसमें condom use हो, तो वो बहुत बड़ी safety है और वो आपको RTI, STI जो जननोंगों पर रोग होते हैं, उनसे भी बचाती है साथी साथ HIV के transmission से भी यह बचाती है, तो always have remember कि जब भी किसी से physical contact हो, तो वो हमारे condom के साथ में होने चाहिए basically physical contact में सबसे बड़ा confusion, आज भी लोगों में यह बहुत बड़ा है कि आखिर virus आ कैसे जाता है हमारे अंदर तो इस पे मैंने अलेड़ी video बनाया है आप उसको playlist में जाके जरूर देखिए कि virus आखिर आता कैसे हमारे शरी में, हमारे किस रास्ते से शरी के अंदर वो प्रिवेश करता है तो वो आपको video हमारे playlist में मिल जाएगा और बहुत जल्दी और एक अच्छे तरीके से आपका concept really clear हो जाएगा, तो well अगर आपका इसके अलावा भी कोई confusion रह जाता है HIV से related तो आप जाए नीचे comment box में comment जरू करिएगा जिससे कि हम उसको next video में discuss करेंगे तो well नए वीडियो में एक ने टापके साथ फिर मिलेंगे, till then keep smiling